आर्याव्रत आए हैं, पहले इनको जोड़ते हैं। हाँ जी आर्याव्रत, बताएं क्या कहना चाहते हैं?
नमस्ते Science Journey जी, कैसे हैं आप?
हाँ जी नमस्ते, ठीक है, बताइए।
सर जैसे कि अ, अ, अभी जैसे आपको पता है कि इंडिया का नाम भारत चेंज करके रखा जा रहा था, तो ऐसा बुद्धिज्म में कोई है नाम जो पैन इंडिया को दर्शाता हो?
इसमें इंडिया शब्द कहाँ से, मतलब बुद्धिज्म में इंडिया शब्द का क्या मतलब है? अच्छा, मैं एक बात नहीं समझ पा रहा हूँ कि अचानक से इंडिया शब्द के प्रति इतनी नफरत क्यों फैली है?
अभी तो ये तो मुझे भी नहीं पता, इंडिया तो बहुत पुराना नाम है वैसे।
कोई सब अभी आरबीआई जो है, आरबीआई का क्या नाम है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, यही मतलब है ना इसका। तो अभी तक तो किसी को आरबीआई से नहीं दिक्कत थी, अभी तक जो है बैंक ऑफ इंडिया से दिक्कत नहीं थी, इंडियन रेलवे से किसी को दिक्कत नहीं थी। अब ऐसे नाम तो पूरे के पूरे ऐसे ही भरे पड़े हुए हैं। मतलब इतना ही देश प्रेम है तो कल को ऐसा तो नहीं होगा ना कि कल से ये कहा जाए कि भाई मोबाइल और लैपटॉप ये सब भी विदेशियों की खोज है, इसको उठा उठा के फेंको, इंटरनेट विदेशियों की है, सबको फेंको, सारा बिजली बिजली निकाल के फेंको यहाँ से, और बीमारी हॉस्पिटल हॉस्पिटल सबका उठा उठा के फेंको, ये तो सारा चीज वैसे हो जाएगा। और ये हॉस्पिटल के जो नाम है एम्स, ए आई I am AIIMS करके, जितने भी जगहों के जज, जज का नाम क्या रखा जाएगा, एडवोकेट जो हैं उसको क्या कहा जाएगा, मतलब ये जितने बड़ा फेमस से नाम है, पुलिस को क्या कहा जाएगा जो आमतौर पर पुलिस कहा जाता है, कमिश्नर जो है, एसपी सुपरिटेंडेंट पुलिस जो कहा जाता है, डीएसपी, एसपी, ये जितनी पदवियां हैं, ये सबका नाम इंग्लिश नाम हटा दिया जाएगा क्या ये? क्यों आर्याव्रत जी? हम्म?
भगवान जाने क्या होगा। वैसे जैसे जो ये मौर्य एम्पायर था, मौर्यन एम्पायर,
अब भगवान भगवान कहाँ से जानेगा, भगवान है ही नहीं तो जानेगा कहाँ से?
अरे मतलब जैसे वो मैंने मुहावरे टाइप बोला, जैसे ये अ, मौर्यन एम्पायर है, हेलो, हाँ तो मौर्यन एम्पायर और जम्बू द्वीप ये एक दूसरे के लिए इंटरचेंजेबली यूज होता है कि जम्बू द्वीप थोड़ा और बड़ा था?
हाँ जी। हम्म। हाँ हाँ बोलिए। जम्बूद्वीप जो है, जब सम्राट अशोक जम्बूद्वीप प्रयोग करते हैं तो सम्राट अशोक का जो इलाका था वो बहुत बड़ा था, पूरा भारत था, बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल सब उसके हिस्सा थे, उनकी सरहदें ईरान तक जाती थी, तो ये पूरा जम्बूद्वीप ही था। अब ये छोटे छोटे टुकड़ों में बंटता चला गया, बट बट के हमने भारत उसको कहना शुरू कर दिया। अब भारत तो ब्राह्मणिकल धार्मिक ग्रंथों में कहीं भारत शब्द कहाँ आया है? ब्राह्मणिकल जो ग्रंथ है उसने भारत को कभी भी अखंड भारत ये जो शब्द आया है, ये पुराने किसी जगह उसके में नाम ही नहीं है, ये उसके किसी स्क्रिप्चर में पुराने में नाम ही नहीं है। महाभारत जो है उसका, तो महाभारत में उसने क्या लिखा है? महाभारत, तो किताब का नाम भारत था, जगह का नाम नहीं है। जगह का तो नाम है, कहीं कुरुक्षेत्र नाम है, कहीं हस्तिनापुर नाम है, इंद्रप्रस्थ नाम है, और सबका नाम भारत हो ऐसा भी महाभारत में कहीं नहीं लिखा है। तो ये हमें समझना पड़ेगा कि भारत नाम तो था, 10वीं 11वीं सदी में भारत नाम था, लेकिन जगह लोकेशन के हिसाब से ये नाम नहीं था। इंटरचेंजेबली इस्तेमाल करने का मतलब ही नहीं बनता। और कृष्णा अगर कोई राजा होते हैं तो एक राज्य के थोड़े राजा होते भाई, इतना बड़ा भगवान है, या राम जो है इतने बड़े भगवान हैं, तो जिस तरह से सम्राट अशोक इतने बड़े राजा थे, तो उन इन लोगों का इलाका तो और बड़ा होता ना, ये तो पूरे धरती के राजा होने चाहिए थे फिर ये तो, समझ रहे हैं ना?
तो सर अ, जम्बू द्वीप में ईरान तक आता है, अफगानिस्तान में बामियान बुद्धा की बहुत बड़ी मूर्ति मिली थी। तो जैसे वहाँ के पठान लोग भी पहले बुद्धिस्ट थे और लोकल थे, लेकिन वो तो मानते हैं कि वो यहूदियों के वंशज हैं।
कौन मानता है कि यहूदी के वंशज हैं?
जैसे वहाँ के पठान लोग जो है ना, अफगानिस्तान में बामियान के बामियान बुद्धा की मूर्ति मिली थी जो बड़ी वाली, तो वहाँ के भी लोग भी बुद्ध धर्म को फॉलो करते रहे होंगे, लेकिन वहाँ के लोग अपने आप को बोलते हैं कि हम लोग यहूदियों के वंशज है, लोकल अपने आप को मानते ही नहीं।
हम्म हम्म। नहीं नहीं, ये झूठी बात है। उस समय जहांगीर नामा आप पढ़िए तब पता चलेगा कि उस समय वहाँ पे भी उसको मानने वाले जो हैं वो लोग थे। बुद्धिज्म या जो ब्रह्मनिज्म जो है, इस तरह की चीजें मानने वाले उस समय भी थे। इवन अटल बिहारी वाजपेयी का नाम आता है जब वो उन्होंने बताया कि जब वो कभी अफगानिस्तान गए थे तो वहाँ पे जो होटल वाले या कुछ लोग थे वो बड़ा रिस्पेक्ट करते थे भारतीयों का। कह रहे हैं कि हम तो कुषाणों के वंशज हैं। वो वहाँ के बताते हैं कि हम कुषाणों के वंशज हैं, ये कभी नहीं कहते कि हम यहूदियों के वंशज हैं। ये तो बहुत सारे स्टेटमेंट भरे पड़े हुए हैं कई लोगों के। और यही कारण था कि उन्होंने बुद्धा की मूर्ति कभी नहीं तोड़ी थी, इधर तोड़ी गई है बुद्धा की मूर्ति, पहले नहीं टूटी थी। इवन अलबरूनी ने भी लिखा है कि आज का जो पाकिस्तान का इलाका है, वो सारे जो क्षेत्र थे जो अफगानिस्तान से सटे हुए क्षेत्र थे, वहां पे पहले तिब्बतियों का राज था। तिब्बती जो लोग थे उन लोगों का शासन था। तिब्बतियों के बाद से ब्राह्मणों का वहां शासन आया था, जिसमें वो बताता है कि आनंदपाल और जयपाल ये सब ब्राह्मण राजा थे और यही सब मुस्लिम से हारे थे या मुस्लिम बने थे, ये भी वो कहता है। और वोल्गा टू गंगा के जो लेखक हैं केदारनाथ पांडे, उन्होंने तो कहा है कि जो आज के पठान हैं वो बेसिकली जो पहले बुद्धिज्म फॉलो करते थे या बाद में पठान बन गए हैं। ठीक है आर्याव्रत, चलें देखे कोई डिबेट ही आया हो तो उनसे डिबेट होगी।
तो एक एक लास्ट क्वेश्चन था।
हाँ बोलिए बोलिए।
तो जैसे पठान भी लोकल mulnivasi हो गए, जाट भी mulnivasi हो गए, लेकिन हम लोग तो फिर ब्राह्मणों को बाहरी आक्रमणकर्ता क्यों बोलते हैं? कोई इसका जेनेटिक एविडेंस है?
हाँ उसका है ना आर्याव्रत, उसका जेनेटिक आर्य अगर नहीं होता तो कभी भी आप ये बताइए कि जाट हो, गुर्जर हो, इन लोगों ने कभी कहा कि हम विदेशी हैं? नहीं कहा। लेकिन सबसे पहले किसने कहा कि हम विदेशी हैं? ब्राह्मणों ने कहा। ब्राह्मणों ने कहा कि हम विदेशी हैं। उन्होंने लिखा, लिखित दस्तावेज बनाया। उन्होंने अकबर तक को बना दिया कि ये भी हमारे पिछले जन्म का ब्राह्मण था, तुम हम भी बाहर से आए, तुम भी बाहर से आए, तुम हमारे भाई भाई हो। जो इंडो आर्यन जो थियरी थी और माइग्रेशन जो थियरी थी, वो ब्राह्मणों के सपोर्ट से अंग्रेजों ने तैयार की थी। ब्राह्मणों ने भरपूर सपोर्ट किया। सावरकर लिखता है अपनी किताब में कि हमारे पूर्वज ईरानी थे, सब लोग यही मानते हैं, हम भी यही मानते हैं। इनकी तो पूरी लिस्ट है ना, इनकी पूरी लिस्ट है ना कि इनका तिलक भी मान रहा था इस थियरी को कि हाँ वो बाहर से आए हैं, इनका दयानंद सरस्वती, वोल्गा टू गंगा सब मानते हैं।
सर परंतु अगर कोई लिख देता है कि हम, लेकिन सर उन लोग के मानने से तो तथ्य नहीं बदल जाता ना।
आप ब्राह्मण हैं?
हाँ जी बिल्कुल।
तो आप ब्राह्मण हैं तो, तो अच्छा, जेनेटिक एविडेंस तो है ही, वो तो बामसाट का 2001 का रिपोर्ट आया ही हुआ है, आप देख ही लीजिए।
कोई अगर जेनेटिक एविडेंस हो आप तो देते तो सही रहा कोई।
लेकिन सवाल इससे बड़ा ये है ना, उससे भी बड़ा सवाल ये है ए- एक मिनट आर्यव्रत एक बात बताएँ, आप अपने धार्मिक ग्रंथ को मानते हैं कि नहीं मानते हैं?
कोई कोई रिसेंट का हो सर तो ठीक रहता। जी नहीं, बिल्कुल नहीं मानता।
नहीं मानते ना? लेकिन आपका सारा ब्राह्मण जो है उस धार्मिक ग्रंथ को मानता है और जिस वेद को वो मानता है, वो वेद भी ईरान से मैच करती है। ज़ेंद अवेस्ता से, भारत के किसी ग्रंथ से वो नहीं मैच करती। भारत में यहाँ बुद्धिज़्म है, जैनिज़्म है, यहाँ पे उससे नहीं मैच करती, वो किससे मैच कर रही है? ईरानी से, ज़ेंद अवेस्ता से मैच कर रही है और बाकी उसकी जितनी चीज़ें हैं, वो सब बुद्धिज़्म से ही मैच कर रही हैं। तो ये आपके धर्म ग्रंथ भी इस बात का एविडेंस दे रहे हैं कि आपकी चीज़ें ईरान से ही मैच कर रही है, जिसको पीढ़ी दर पीढ़ी ढोकर लाने की बात कर रहा है। भारत से कहाँ मैच कर रही है? अगर भारत से मैच करती तो भारत के किसी धर्म ग्रंथ से मैच करती ना वो फिर, उसकी भाषा भी पाली प्राकृत होती। आप जिस धर्म ग्रंथ को थोप रहे हो पूरी दुनिया पे कि ये वेद है, इसका ये भाषा है, वो भाषा भी तो आपका फ़ारसी से, पाली प्राकृत से मिलकर बनी है। नहीं तो वो सीधे-सीधे पाली प्राकृत की होती या फिर अगर वो ज़्यादा पुरानी है तो वो सिंधु घाटी सभ्यता की जो भाषा है उससे होती अगर आप यहाँ के नेटिव होते तो।
वैस
आपकी वो क्यों मिल रही है, बाहर से क्यों मिल रही है? वो भाषा भारत में क्यों नहीं मिल रही है? ये भी तो सवाल है ना आर्यव्रत।
तो ठीक है सर, लेकिन जैसे
और आप लगातार ये बात कह भी रहे हो, लगातार ये बात आपके सारे पुरखे भी कह रहे हैं कि आप विदेशी हो और बामसाट का 2001 का जो रिपोर्ट आया उसने तो पूरा का पूरा ही साबित कर दिया कि ब्राह्मण जो है विदेशी है।
<chuckles> अरे अरे सर, अरे मेरे प्यारे सर, किसी के कहने से थोड़ी ना हो जाता है।
बोलिए।
किसी के कहने से थोड़ी ना हो जाता है। अभी नरसिम्हन एट अल की एक रिपोर्ट आई थी 2019 में उस अच्छा ठीक है, ये नरसिम्हन एट अल की एक रिपोर्ट आई थी, नरसिम्हन एट अल 2019 में एक जेनेटिक स्टडी आई थी, उसमें तो नहीं ऐसा कुछ कहा गया।
कैसे नहीं हो जाता है? भाई ये बताइए कि भारत में ब्राह्मण धर्म कैसे आ गया? किसकी रिपोर्ट आई थी? अरे दो वो तो ऐसे रोज़ आती रहती है, वो तो रोज़ आते रहती है जेनेटिक रिपोर्ट।
अरे नरसिम्हन एट अल, डेविड राइक हाँ?
वही बोल रहा हूँ कि वो रोज़ रिपोर्ट आती रहती हैं ऐसी जिसमें आपको क्या क्या बताया गया रिपोर्ट में उसमें, क्या बता दिया गया?
नरसिम्हन एट अल अगर लिखेंगे इंटरनेट पे तो देखिए शायद आ जाए, नरसिम्हन एट अल।
दिखा दीजिए यहाँ पे। हुँ, हुँ। नहीं वो आप शेयर कीजिए ना, आप शेयर कर दीजिए।
अरे! सर मोबाइल से जुड़ा हूँ सर, ये तो नहीं हो पाएगा मुझसे।
कहाँ कहाँ से तो कहाँ से थोड़ा उसका डिस्क्रिप्शन बताइए, कहाँ से आया था, क्या आया था? ज़रा बता दीजिए, खुल के बता दीजिए ज़रा वहाँ पे। कौन से सैंपल से जाँच हुई थी, कहाँ पे जाँच हुई थी, जिससे आपको पता चल गया कि ब्राह्मण जो है बाकी के जितने पिछले रिकॉर्ड थे वो गलत हो गए?
अभी अभी सर वो मेरे सामने आप अगर अपने सिस्टम पे खोल देते तो मैं रीड करके बता देता आपको।
नहीं, ये सब काम नहीं होता है ना कि आप यहाँ पे आ गए, आपने मुझे एक टास्क दे दिया, मैं बैठ के खोल के सर्च कर रहा हूँ, आपका काम मैं कर रहा हूँ, फिर यहाँ दिखाऊँगा, फिर आप पढ़ के आप मुझे बताएँगे।
हाँ, नहीं वो
भई ये आर्यव्रत इतना आसान यहाँ पे नहीं है ना, आप अपना तैयारी करके खुद आइए ना।
अच्छा तो मैं लिंक शेयर कर दूँ सर, अगर आप कहें तो?
नहीं, लिंक नहीं आप डायरेक्ट यहीं पे शेयर कीजिए, अपने डिवाइस से शेयर कीजिए, दिखाइए यहाँ पे।
अभी सर तो मैं तो कंप्यूटर से नहीं जुड़ा हूँ।
हाँ, तो लेके आइए ना अपना, अपना पीपीटी, पीडीएफ बना लीजिए, अपना लिंक-विंक जो है ओपन करके शेयर कीजिए ना। ऐसे थोड़ा ही होता है कि आप जो है कितने सैंपल लिए गए थे?
सर वैसे वो
ज़रा बताइए तो हमें, कितने सैंपल लिए गए?
अरे! अब आप लिस्ट खोलेंगे तो उसमें आ ही जाएगा।
नहीं, ये हमको मत बताइए कि हम खोलेंगे, कहाँ से खोलेंगे, क्या खोलेंगे, ये सब हमको मत बताइए। आप अपने सबूत खुद लेकर आइए, आपका सबूत मैं बैठ के यहाँ इंटरनेट पर खोजूँगा, बताइए? ऐसे थोड़े डिबेट होती है।
ठीक है, 1 सेकंड का टाइम दे दीजिए मुझे सर। 1 सेकंड सर।
हुँ, ले लीजिए ना आप टाइम ले लीजिए, टाइम लेके खोज के बताइए। आपके सबूत हम लोग थोड़े खोजेंगे।
बस 1 सेकंड, थैंक यू सर मुझे टाइम देने के लिए। सर मैंने कुछ चैट में शेयर किया मैंने।
यहाँ पे ब्राह्मण अगर विदेशी अ, विदेश इतने लोग हैं, ब- अ, पू- पूरे भारत में इतनी कम्युनिटी है, कोई भी कम्युनिटी कहा कि हम विदेशी हैं? सिर्फ ब्राह्मण ने ही कहा कि हम विदेशी हैं और उसने माना, सबने लिखा। आपको क्या लग रहा है कि ब्राह्मण जो है झूठ लिख रहा था कि वो विदेशी नहीं है? आपको ये लगता है कि ब्राह्मण जो है झूठ भी बोलते थे? आपके ये सावरकर वगैरह, तिलक और ये केदारनाथ पांडे, नेहरू, ये जितने भी थे सब झूठे थे लाइन से, जितने भी ब्राह्मण, केशव चंद्र भी बोल रहा है कि हम विदेशी हैं।
अभी ये लोग इतिहासकार या फिर जेनेट जेनेटिक की पढ़ाई तो किए नहीं थे, जैसा आपको लगे।
हम्म। तो आपके मतलब आपके ब्राह्मण जो हैं, आपके ब्राह्मण जो हैं झूठा बोलते थे कि वो विदेशी हैं।
मैंने लिंक शेयर किया है कमेंट सेक्शन में।
मैं ये आपसे ये जानना चाहता हूँ, क्यों आर्यव्रत?
अब पता नहीं वो रिपोर्ट आप खोलें तो उसमें सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा।
कोई भी व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति अपने को झूठा क्यों बोलेगा? मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ आर्यव्रत। ब्राह्मण जो है इतना बड़ा डिसीजन कि भारत में रह के अपने को विदेशी बताना कि हम विदेश से आए हैं, ब्राह्मण इतना बड़ा झूठा, एक नहीं सारे ब्राह्मण बोल रहे थे, इसका क्या कारण है बताइए?
कितने होंगे तब भी टोटल आपके हिसाब से जिन्होंने बोला होगा कि ब्राह्मण विदेशी हैं वैसे?
क्या नहीं नहीं, तो वो क्यों ऐसा क्यों कह रहे थे, मैं ये जानना चाहता हूँ। ब्राह्मण जो है ऐसा क्यों कह रहे थे?
हो सकता होगा उस समय की जो था रहा हो वातावरण।
हम्म, ये आपने जो शेयर किया है, जो हाँ जो शेयर किया है वो मैं शेयर करके दिखा देता हूँ आपको।
वैसे सर मैंने लिंक शेयर किया है कमेंट में। हाँ।
ये आपने शेयर किया है।
अच्छा ठीक है सर, ठीक। Thank
हम्म, बताइए इसमें क्या दिखाना चाहते हैं आप?
अ, सर अ, थोड़ा सप्लीमेंट्री मटेरियल दिख रहा है सर एसोसिएटेड डाटा में।
एसोसिएटेड डेटा में आपका ये एब्स्ट्रैक्ट दिख रहा है।
एब्स्ट्रैक्ट के ऊपर अ, उसके ऊपर उसके ऊपर हल्का सा, अरे नहीं नीचे नीचे ऊपर।
हम्म, ये ग्रा, ये ग्राफिक, ये पहले थोड़ा ये समझा दीजिए, ये क्या बता रहा है, ग्राफिकल एब्स्ट्रैक्ट क्या समझा रहा है, इसको थोड़ा क्लियर कर दीजिए, ये एक्सप्लेन कर दीजिए क्या कर रहा है ये।
इसमें ऑथर के हिसाब से ऑथर के हिसाब से, हेलो आवाज आ रही मेरी? हेलो हेलो
मैं सुन मैं सुन रहा हूँ, आप समझाइए ना, मैं सुन रहा हूँ।
हाँ हाँ, इसमें ऑथर के हिसाब से यहाँ पे ये जो है ईरान के ऊपर कॉकेसस के हल्का सा ऊपर यहाँ पे एक पॉपुलेशन हुई थी जिसका नाम था यामन्या। वो एक समय के बाद पूरे मतलब यूरोप में, एशिया में, साउथ एशिया में एक टाइम के बाद फैले थे। उसमें वो बता रहे हैं कि किसमें किसकी कितनी एंसेस्ट्री, बस इतना। जी अब आप ऊपर चलते तो मैं आपको दिखा देता वो।
मतलब मतलब ये बता रहा है कि भारत में भी बाहर से माइग्रेट होके आए हैं, यही कह रहा है ना ये?
तो तो माइग्रेशन तो हमेशा से चल रहा है सर।
तो वही तो मैं भी कह रहा हूँ ना, यही तो उसी समय बात चल रही है कि माइग्रेशन तो किसका माइग्रेशन हुआ इधर से, वही तो ब्राह्मणों को कहा जा रहा है।
थोड़ा सा थोड़ा ऊपर ऊपर हल्का सा एक समरी आप चलते ऊपर तो ठीक रहता थोड़ा सा।
हम्म। हाँ बिल्कुल, लीजिए ना, आप ले लीजिए, यही तो है आपका एब्स्ट्रैक्ट, पढ़िए।
थोड़ा सा और ऊपर सर जी, थोड़ा सा और।
अब एब्स्ट्रैक्ट रिसर्च पेपर में एब्स्ट्रैक्ट से बड़ा समरी क्या होता है? एब्स्ट्रैक्ट पढ़ के यही समझा दीजिए क्या कह रहा है ये।
थोड़ा सा सर ऊपर करेंगे, उसमें सप्लीमेंट्री मटेरियल कुछ दिख रहा है?
ये सब देखें, जब रिसर्च पेपर है तो एब्स्ट्रैक्ट का क्या मतलब होता है? एब्स्ट्रैक्ट का यही मतलब होता है ना कि वो आपको पूरा एक वो बता देता है कि वो रिसर्च पेपर में करने क्या जा रहा है।
अरे मेरे प्यारे सर जी, वो सप्लीमेंट्री मटेरियल में सारा आइटम है।
ये एब्स्ट्रैक्ट दिखने में क्या दिक्कत आ रही है?
ये एब्स्ट्रैक्ट से पूरी बात नहीं समझा पाएंगे ना हम आपको।
बात ये दिक्कत की है।
नहीं, नहीं, एब्स्ट्रैक्ट अच्छा रिसर्च पेपर का एब्स्ट्रैक्ट का क्या मतलब होता है रिसर्च पेपर में?
मैं कह रहा हूँ कि आप सप्लीमेंट्री मटेरियल पे एक बार क्लिक कर देते तो बड़ी मेहरबानी होती।
मैं सब क्लिक करूँगा, लेकिन इस एब्स्ट्रैक्ट भी तो कुछ कह रहा है ना, एब्स्ट्रैक्ट का मतलब ही होता है जब रिसर्च पेपर हम खंगालते हैं, तो सबसे पहले हम एब्स्ट्रैक्ट लिखते हैं कि ये पूरे रिसर्च पेपर में हम क्या करने जा रहे हैं, क्या स्टडी होने जा रही है और इसी का कंक्लूजन जो है वो फाइनल रिजल्ट सारा इसके हिसाब से काम करते हैं, वही रिजल्ट जो है कंक्लूजन बनता है। तो ये क्या करने जा रहा है वही तो एब्स्ट्रैक्ट है ना, उसको एक बार समझा दीजिए ना पब्लिक को ये क्या कह रहा है। यही तो मैं कह रहा हूँ। फिर आप जो सप्लीमेंट्री हुँ, हुँ, वो बता दीजिए।
तो ये जो एब्स्ट्रैक्ट है हाँ जी, बोलिए, बोलिए क्या कह रहे थे आप सर?
आपके एब्स्ट्रैक्ट के सपोर्ट में सप्लीमेंट्री मटेरियल आएगा ना, समझ रहे हैं ना?
नहीं, नहीं, सप्लीमेंट्री मटेरियल में मेन डाटा है वो जो मैं दिखाना चाह रहा था।
उसके सपोर्ट में आएगा।
अगर आप कर देते तो सही रहता।
डेटा कब आता है? डेटा डेटा तभी आता है ना जब आप एक प्रपोजल तैयार कर लेंगे, अपना एब्स्ट्रैक्ट तैयार कर लेंगे।
अरे
अब एब्स्ट्रैक्ट के कंक्लूजन के राह में चलते हुए आप डेटा तैयार करते हैं, तो आप पहले ही डेटा पे पहुँच जा रहे हैं। पहले एब्स्ट्रैक्ट क्लियरफाई कर दीजिए कि ये क्या बताना चाह रहा है, तब हम आएँगे ना उस पे। हुँ।
ठीक है, तो आप वादा करते हैं कि आप सप्लीमेंट्री मटेरियल खोलेंगे?
बिल्कुल, क्यों नहीं खोलेंगे हम?
तो ये जो मैंने डायग्राम के बारे में भी आपको बताया था कि एक पॉपुलेशन थी यामन्या नाम से, हेलो, हाँ, तो उसमें ये एब्स्ट्रैक्ट में यही सब लिखा है और कुछ एक्स्ट्रा नहीं लिखा है। पढ़ भी सकते हैं वैसे। Central Asia after 4000 years ago to form the other main ancestral population. जी बोलिए।
ये तो कह रहा है आपका कि स- उम, steppe pastoralist who spread via Central Asia after 4000 years ago. 4000 साल बाद जो है स्प्रेड होके आए हैं, ये तो ये कह रहा है।
हम्म हम्म। हाँ।
हाँ, तो ये तो लिख ही रहा है ना कि वो उधर से होके आए हैं। तो आप क्या चीज़ बताना चाह रहे हैं कि इसमें जो आए थे उधर से माइग्रेट होके उसमें आप नहीं थे, आप ये बताना चाह रहे हैं?
नहीं, उसमें सब थे, मैं ये बताना चाह रहा हूँ।
फिर आप विदेशी हुए ना, फिर तो आप विदेशी हुए।
तो, तो सर सब भी तो हो गए।
सब नहीं हुए ना, क्योंकि बाकी सब जो हैं उन्होंने कहीं पे भी रोटी बेटी विवाह आपने कंजर्वेटिव रखा ना कि आप ब्राह्मण हैं, ब्राह्मण में ही शादी करेंगे, ये आपने कंजर्वेटिव रखा। बाकी सब तो कहीं ना कहीं शादी करने के लिए भारत में तो इधर-उधर शादी करते ही थे अगल-बगल। बुद्धा के समय में खुद उनकी शादी शाक्य और कोलियों में हुई थी, उनके समय में अगल-बगल सब में शादी होती थी। तो आप लोगों ने अपने को कंजर्वेटिव किया कि ब्राह्मण ब्राह्मण में ही करेगा, तो ये आपकी जो dna है इसीलिए अलग है और इसीलिए पकड़ में आ जाती है कि आपका dna का जो छेड़छाड़ है बाकी लोगों का 2 टाइम्स 3 टाइम्स ज्यादा मिक्सचर है, क्योंकि वो उतने कंजर्वेटिव नहीं रहे। लेकिन आपका साफ-साफ औरों की तुलना में 2 से 3 गुना ज्यादा वो दिखाता है, अलग दिखाता है।
अ, अ,
इसका कारण यही है, आपका तुरंत पकड़ में आता है कि आप विदेशी हैं।
और मैं sir ji, sir ji with all due respect अगर मैं कहूँ कि आप झूठ बोल रहे हैं तो गुमराह कर रहे हैं अपने ऑडियंस।
hmm. बताइए, ये बोल रहे हैं कि झूठ बोल रहे हैं। तो आप ये कह रहे हैं कि ब्राह्मण जो है ब्राह्मण में शादी न करके दूसरे में शादी करता है, आप ये कहना चाह रहे हैं?
ब्राह्मण में शादी करके ना करने से ब्राह्मण विदेशी साबित हो जाता है। शादी तो और लोग भी नहीं करते, राजपूत, जाट, कोई भी आप नाम लीजिए एससी एसटी शादी नहीं करते आपस में।
तो तो मिल जाएगा ना dna, dna मिल जाएगा ना फिर। तो यही तो बोल रहा हूँ, एक मिनट, dna पकड़ में आ जाएगा ना फिर। जब आप किसी दूसरे से इंटरमिक्स नहीं हुए हैं, ब्राह्मण ब्राह्मण में शादी किया और उसका dna जब किसी दूसरे से बाहर विदेशी से मिलेगा तो तो साफ पकड़ में आ गया ना फिर।
तो यानी
सीधे-सीधे पकड़ में आ गया फिर कि उसका उसने कहीं दूसरे से शादी उसका मिक्स भी नहीं हुआ dna और विदेश से उसका मैच भी कर रहा है, यानी कि वो सीधे-सीधे विदेशी है। वो सीधे-सीधे साफ यहाँ पे हो जाता है ना।
आपकी कास्ट क्या थी वैसे?
हम लोग कास्ट-वास्ट नहीं मानते, ये आपका काम है। आप ब्राह्मण है ना, तो ये आपकी कास्ट है ना ये।
अरे नहीं, नहीं, वो वैसे नहीं वैसे नहीं, जैसे मतलब बुद्ध धर्म अपनाने के पहले।
हुँ। हुँ। आपकी क्या कास्ट है वैसे?
अरे अभी तो बताया।
जब आप ये ब्राह्मण बने हैं, उससे पहले आपकी क्या कास्ट थी?
अरे मैंने बता पता नहीं, तब तो यही चला आ रहा है, तो यही मैं जानता हूँ।
जब आए थे भारत में, जब विदेश से भारत में आए थे तब आपकी क्या कास्ट थी?
आपके पास आपके पास कोई एविडेंस है सर कि विदेश से भारत में आए?
बताइए। हाँ, तो जब भी आप आए थे, जब आप ब्राह्मण बने हैं, तब आपकी क्या कास्ट थी? हमारे पास तो एविडेंस ही एविडेंस है। आपके तो सारे पुरखे लाइन से कह के आ रहे हैं। जैसे आप आज कह रहे हैं ना कि एक लेकर आए हैं कि हम उसमें लिख भी रहा है कि ये सब विदेश से आए हुए हैं। अ, फिर भी आप कह रहे हैं कि आप जो है विदेश से नहीं आए हैं।
तो ठीक है, वो सप्लीमेंट्री मटेरियल खोलने से आप डर क्यों रहे हैं, ये बता दीजिए।
अब अरे भाई सप्लीमेंट्री मटेरियल वो सीधे-सीधे आपका सुनिए, आप आप प्रोपेगेंडा यहाँ कर रहे हैं ना, प्रोपेगेंडा आप कर रहे हैं।
आपका प्रोपेगेंडा प्रोपेगेंडा एक्सपोज़
वो सीधे-सीधे दिखा रहा है कि 4000 साल पहले पूरा का पूरा ग्राफ बना के दिखा रहा है कि सब यहाँ पे आए हुए हैं। पूरा वहाँ पे लिस्ट दिखा रहा है।
तो ठीक है।
आपने जो रिसर्च पेपर दिखाया वो भी लिख रहा है कि 4000 साल के बाद से उधर से आए हुए हैं, ये भी लिख दिया। दूसरी बात कि आपने हमेशा एक बात अच्छा आ आ बिल्कुल मिलेगा ना, मेरी बात खत्म होगी तो क्यों नहीं मिलेगा?
तो 1 सेकंड बोलने का मौका मिलेगा?
अभी तक नहीं मिला है क्या आपको बोलने का मौका? जो आप ऐसा क्लेम कर रहे हैं?
नहीं, नहीं, आज बहुत से मिला वैसे बहुत दिन
तो आप सुन लीजिए सुन लीजिए ना, मेरी बात तो खत्म होने दीजिए। पहले तो बिल्कुल समझ जाइए, जैसे आज आप कह रहे हैं कि आप विदेशी नहीं हैं, ऐसे ही अंग्रेज़ों के समय में आपके सारे ब्राह्मण लाइन से कह रहे थे कि आप विदेशी हैं और जो पेपर आप दिखा रहे हैं उसमें भी लिखा है कि बाहर से आए हुए हैं। ये तो हुई एक बात। दूसरी बात लिंग्विस्टिक की बात कर लेते हैं ना। अब ज़रा लिंग्विस्टिक की बात कीजिए कि आप जो हैं कौन-सी भाषा शुरू से बोलते आए हैं? ज़रा ये बता दीजिए। सारे ब्राह्मण कौन-सी भाषा बोलते थे? वो क्लियर कीजिए ज़रा। बताइए आर्यावर्त। लिंग्विस्टिक थोड़ा क्लियर कीजिए।
ये ये जो हेलो।
आपकी कौन-सी भाषा थी या भारत में कौन-सी भाषा पाई जाती थी? वो भी क्लियर कीजिए।
ये ये मैं कह रहा हूँ सर कि पहले जो आपने दो बात बोली कि अ, जो रिपोर्ट दिखा रही है कि ब्राह्मण बाहर से आए, वो रिपोर्ट बता रही है कि अ, इंडिया में जितनी पॉपुलेशन है उन सब में बाहर से आए वो। दूसरी बात कि एक बार वो आप रिपोर्ट खोल देते तो बड़ी मेहरबानी हो जाती। फिर उसके बाद लिंग्विस्टिक पे तो आ ही जाऊँगा मैं कहाँ ही।
देखें वही रिपोर्ट दिखाया मैंने, वही पूरी रिपोर्ट दिखाया, उसमें कहीं नहीं लिखा है कि सारे जो है बाहर से आए और वो सा कहाँ लिखा हुआ है कि सारे बा बाहर से आए हैं?
लिखा हुआ है लिखा हुआ है।
ज़रा दिखा दीजिए तो हमें कितना साल पहले आए?
खोलिए, खोल लीजिए मेरे प्यारे सर, खोल लीजिए।
चलिए देख चलिए देख लेते हैं।
अरे प्यारे सर खोल लेते हैं ना।
अरे ब वही तो खोल रहे हैं, आप रो काहे रहे हैं? आप तो इतनी जल्दी रोने लगते हैं। अभी देख लेते हैं ना कहाँ बाहर से आए हैं।
अरे सर मैं रोता नहीं हूँ यार, मैं रोता नहीं हूँ, टेंशन मत लो।
तो रो रो ही तो रहे हैं ना आप, ये देखिए कितना रो रहे हैं आप। कहाँ लिखा है कि सब बाहर से आए हैं?
<chuckles> नहीं, नहीं, कोई बात नहीं कोई बात नहीं।
यहाँ तो लिखा है 1 मिनट यहाँ लिखा है ये लिखा है कि स्टेपी स्टेपी की बात किया है कि ये स्टेपी जो है यहाँ पे सेंट्रल एशिया होते हुए 4000 इयर्स अगो हाँ, हाँ, बोलिए ज़रा, बोलिए भई।
स्टेप स्टेप। हाँ, तो ये यहाँ हेलो, हेलो जी, सर जी, क्या कह रहे थे आप?
ये ये जो दिखा रहा है, ये यहाँ पे दिखा रहा है आपका जो माइग्रेशन इंडिया में यहाँ पे जो दिखा रहा है, ये क्या लिख रहा है 1000 बीसी 1000 बीसी यहाँ पे 1000 1000 बीसी अब 1000 बीसी का जो इसने डेटा दिखाया, इस 1000 बीसी में कौन आया है?
हाँ, हाँ। हाँ, हाँ।
बताइए तो ज़रा हमें। भारत में जाट गुज्जर आए हैं, राजपूत आए हैं 1000 बीसी में?
इसमें इसमें सब आए हैं।
ज़रा हमें ये बताइए आर्यव्रत।
जी बिल्कुल, जी बिल्कुल सर, आए हैं।
अच्छा। हाँ, बताइए, बताइए कैसे आए हैं?
इसी रिपोर्ट में आए हैं।
आ आके कहाँ पे आए थे? कौन-सी भाषा लेके आए थे? ज़रा ये भी बता दीजिए। अ, तब आप कौन-सी भाषा बोलते थे भारत में? ब्राह्मण तब कौन-सी भाषा बोलते थे? ज़रा बताइए।
तो तो वो उसका जो डेटा जो डेटा आप सुन रहे हैं मांग रहे हैं कॉम्प्लीमेंट्री मटेरियल इसीलिए इसीलिए तो मैं तब से कह रहा था आप मेरी बात ही नहीं मान रहे।
अरे भाई, पहले एब्स्ट्रैक्ट चलता है, एब्स्ट्रैक्ट के बाद सिर्फ़ डेटा की बात आती है, आप पहले ही डेटा डेटा रो रहे थे। मैं जो पूछ रहा हूँ, वो जवाब दीजिए।
अच्छा तो मैं गलत साबित हो जाऊँगा, आप डेटा खोल लीजिए।
अरे सब खोल लेंगे, आप इतना रो काहे रहे हैं भाई? जो पूछ रहा हूँ उसका जवाब नहीं दे रहे हैं, आप तुरंत रोने लग रहे हैं। मैं पूछ रहा हूँ कि ये 1000 बीसी में जब आपका ब्राह्मण कौन-सी भाषा बोलता था? मैं ये पूछ रहा हूँ, वो ज़रा बताइए मुझे। और कौन से क्षेत्र में रहता था?
पता नहीं वैदिक संस्कृत बोलते होंगे जहाँ तक मान्यता है।
और क्या आप अच्छा वैदिक संस्कृत, तो ये भारत की भाषा थी वैदिक संस्कृत, क्यों आर्यव्रत?
और भारत की भाषा है, बिल्कुल।
कौन-सी कौन से क्षेत्र में बोली जाती थी वैदिक भाषा, वैदिक संस्कृत, कौन-सी भाषा बोली जाती थी?
शु- शुरुआत में तो नॉर्थ वेस्ट इंडिया के करीब बोली जाती रही होगी।
कौन से क्षेत्र में? नॉर्थ ईस्ट में?
नहीं नहीं, नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ ईस्ट नहीं सर, नॉर्थ वेस्ट नहीं, नॉर्थ वेस्ट।
आपने कहा नॉर्थ ईस्ट में? नॉर्थ वेस्ट मतलब जहाँ माइग्रेशन हुआ है, जहाँ माइग्रेशन होके आए हैं स्टेपी वहाँ पे?
हाँ। जी बिल्कुल।
बताइए, ये देख लीजिए साथियों, ये जहाँ पे स्टेपी माइग्रेट करके आए हैं, वहाँ पे इनकी वैदिक संस्कृत बोली जाती थी।
हाँ तो वो माइग्रेशन सबके में हुआ है ना। अरे साथियों सुन लीजिए, माइग्रेशन सबके में हुआ है, झूठ बोलते हैं ये।
सुन लीजिए कहानी, कहानी इनकी सुन लीजिए, एक नई कहानी सुन लीजिए। यहाँ पे ये वैदिक संस्कृत बोलते थे।
इनकी भी सुन लीजिए।
हाँ, बिल्कुल, बिल्कुल हम सुन ही रहे हैं, सब लोग यहाँ पे देख रहे हैं ना, ये बता रहे हैं माइग्रेट करके आए हैं तो यहाँ पे वैदिक संस्कृत बोली जाती थी। सबूत मिला है कोई संस्कृत का भारत में? कितना पुराना संस्कृत मिला है वैसे? जो वेस्ट की आप बात कर रहे हैं, वहाँ पे संस्कृत कितना पुराना मिला है? सबसे पुराना संस्कृत का लिखित प्रमाण कितना पुराना मिला है? बताइए ज़रा हमें। हाँ जी, आर्यव्रत।
अगर आप वो डाटा खोल देते तो बहुत सही रहता सर जी।
अरे सब दिखा देंगे, सब दिखा देंगे, पहले जवाब जो पूछ रहा हूँ वो दिखाइए ना। यहाँ पे ग्राफ मैंने खोल दिया, इससे बड़ा सबूत क्या होगा? यहाँ पे खोल के रखा हूँ आपका डेटा यहाँ पे।
ये ग्राफ ये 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 ग्राफ नहीं, ये डायग्राम है, ग्राफ ऊपर वाले में है।
तो तो पहले सबूत दीजिए, पहले सबूत दीजिए ना मुझे। मुझे पहले सबूत दीजिए कि यहाँ पे आप वैदिक जो बोलते थे, बोल रहे हैं तो कहाँ व कहाँ दिया हुआ है इसमें सबूत?
अरे तो मैं सबूत देने के लिए तो कह रहा सर जी कि वो खोल लीजिए आप।
कहाँ दिया हुआ है?
हल, सर जी हल्का सा ऊपर चलिए।
हुँ। अब फिर कह रहे हैं ऊपर चलिए, सबूत हम कहीं अब नहीं जाएँगे।
हल्का सा और ऊपर।
यहाँ पे आप जो है अपना खोल के लाके जहाँ चलाना है वहाँ चलाते रहिए अपना स्लाइड।
गए।
मैंने जो ओपन किया है पहले इस जब तक ये क्लियरफाई नहीं करेंगे तब तक मैं कहीं नहीं जाने वाला हूँ। टॉपिक मुद्दा मैं नहीं छोड़ता मैं।
अरे मेरे प्यारे सर, मैंने कितनी बार बोला है कि इस पे
आपने प्यारे सर नहीं, सुनिए प्यारे सर नहीं, आपके पास जवाब नहीं है इस बात का। आप बोल रहे हैं 1000 बीसी में आप यहाँ वैदिक संस्कृत बोलते थे, तो बोता सबूत दीजिए ना मुझे कैसे वैदिक संस्कृत बोलते थे?
बिल्कुल है।
और ब्राह्मण पश्चिमी भारत में रहता था, ब्राह्मण जो है पश्चिमी भारत में रहता था।
माइग्रेशन तो वहीं से ना हुआ है शुरुआत में।
कहाँ से माइग्रेशन हुआ है? तो ब्राह्मण जो है उसका जन्म यहाँ पश्चिमी भारत में हुआ था, वो पश्चिमी भारत का निवासी था? बताइए।
आप हेलो हेलो।
हाँ। ब्राह्मण का जन्म जो है भारत में कौन-सी सदी में हुआ था और वो क्या पश्चिमी भारत में था? वहाँ से माइग्रेट करके कहाँ गया था वैसे माइग्रेट करके यहाँ से? और जन्म लेते ही कौन-सी भाषा बोला था वैसे?
अब ज्यादातर स्कॉलर तो वैदिक संस्कृत बोलते हैं सर जी, अब मैं बत- क्या बताऊँ आपको।
क्यों आर्यव्रत? अ, बताइए इनके स्कॉलर इसी पर ये सबूत देने आए थे।
वैदिक संस्कृत बोलते हैं, वैदिक संस्कृत बोलते थे। तो आपने भाषा कब परिवर्तन कर लिया वैदिक संस्कृत से?
समय के साथ तो सब परिवर्तित होता है।
वैदिक संस्कृत से भाषा आपने कितने समय पहले चेंज कर लिया? कितने साल में आपने बदल लिया था भाषा? क्योंकि वहाँ पे जितने रॉक इंस्क्रिप्शन मिले उसमें से कोई भी संस्कृत या वैदिक संस्कृत नहीं था। वहाँ पे या तो ग्रीक्स के मिले वहाँ पे सबूत, क्योंकि ग्रीक्स का वहाँ पे शासन था या ईरानियों का शासन था, या फिर सम्राट अशोक का शासन हुआ तो ग्रीक के मिले, आरएमआई के मिले वहाँ पे और पाली प्राकृत के मिले। आपका कोई वैदिक संस्कृत नहीं मिला है। ईसा से 250 साल पहले के वहाँ सबूत मिलते हैं, ईसा से 200 साल पहले के कोई वैदिक संस्कृत का वहाँ सबूत नहीं मिला है। तो आप वहाँ पे कौन सी भाषा बोलते थे वैसे उस समय रह के वहाँ पे, बताइए तो जरा हमें।
ह- हजार बीसीई पहले ब्राह्मण नॉर्थ वेस्ट इंडिया में आ गया था।
हम्म, कहाँ से आ गया था?
जी बिल्कुल।
कहाँ से आ गया था?
सेंट्रल एशिया से। और तो वो सेंट्रल एशिया है, सबके में है, विदेशी नहीं है, म्यूट मत।
हाँ, देख लीजिए, इन्होंने साबित कर दिया कि ये विदेशी हैं। इन्होंने साबित कर दिया कि ये विदेशी हैं, बोल रहे हैं 1000 बीसी में ये सेंट्रल एशिया से भारत में आ गए थे और वही इस समय से रो रहे थे, खुद अब कह दिए कि ब्राह्मण उस समय आ गया था और अभी तक ये रो रहे थे कि विदेशी नहीं है।
झूठ क्यों कीजिए, झूठ क्यों बोलते हैं?
अभी तक ये रो रहे। रुकिए रुकिए रुकिए, एक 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 मिनट। आपने अभी कहा कि 1000 साल पहले, एक मिनट देखिए, हटा दूँगा मैं, बीच में मेरे बोलने के बीच में मत बोला कीजिए, मैं बार बार बोलता हूँ।
डरते हैं आप, मैं क्षत्रिय हूँ आप।
जब आपको समय दिया जाता है आप अपनी बात पूरी रखिए, लेकिन जब मैं बोल रहा हूँ तो आपको शांत रहना पड़ेगा। डिबेट का नियम है। आपको जब कहा मैंने कि एक्सप्लेन कीजिए तो आप दो शब्द बोल के चुप हो जाते हैं। जैसे मैंने देख लीजिए इनके कई बार कहा कि आप अपनी पूरी बात रख दीजिए तो बंदा क्या करेगा, एक शब्द बोल के चुप। और जब मैं बोलना जाऊँगा तो हर शब्द, मेरे हर शब्द के बीच में ये बंदा बोलेगा। मैं इस बंदे से कहा कि भैया ये ग्राफ है, पूरा एक्सप्लेन करके हर चीज बता दो, तो दो शब्द बोल के चुप, इधर कीजिए उधर कीजिए, वो निकालिए, ये बंदा ये कर रहा है। और जब जैसे मैं बोलने जा रहा हूं तो हर मेरे हर शब्द के पीछे एक शब्द बोल रहा है। ऐसे डिबेट करेंगे। और ये बंदा क्या बोला यहाँ पे, मैंने बोला कि भैया तू माइग्रेट करके वहां से ब्राह्मण विदेशी है, तो ये क्या कह रहा है कि नहीं नहीं हम तो भारत के हैं, सब लोग विदेशी, हम ही विदेशी नहीं है। इनके सारे पुरखे विदेशी विदेशी लिखते रहे हैं, इनसे सबूत कहा गया। अभी मैंने पूछ दिया कौन सी भाषा बोल रहा है, वैदिक संस्कृत। जबकि यहीं पे आप चले जाइएगा, जो भारत के पश्चिमी इलाके हैं वहां पे चले जाइए, आप पाकिस्तान चले जाइए, वहां पे मानसेहरा जगह है, वहां पे सम्राट अशोक के ईसा से 250 साल पहले पूर्व के अभिलेख मिले। किस लिपि में लिखे हैं जाके देख लीजिए, कौन सी भाषा इस्तेमाल हुई है, तो ग्रीक की, आरएमआई की इस्तेमाल हुई है, खरोष्टी लिपि इस्तेमाल हुई है। इनका वैदिक वैदिक कुछ नहीं है। उन जगहों पे ग्रीक्स का शासन था, मिनांडर वगैरह, सेलुकस वगैरह, सिकंदर वगैरह सब उन्हीं क्षेत्रों से होके आते थे। इनका कोई ब्राह्मण नहीं वहाँ। कहानी गढ़ रहे हैं आके कि वहां बैठ के ये वैदिक संस्कृत पढ़ते थे, सिकंदर आया तो ये वैदिक संस्कृत पढ़ा रहे थे उसको, कहानी गढ़ रहे हैं। लिपि खरोष्टी पाई जा रही है, वहां की भाषा पढ़ाई। उसके बाद से वहां शक आके शासन करते हैं, हूण आते हैं, पता नहीं कितने कितने पहल्लो सब आते हैं, कुषाण आते हैं। इनकी वैदिक संस्कृत वहां नहीं मिलता। उनके सारे इंस्क्रिप्शन और उनके कॉइन्स जाकर देख लीजिए, कहीं कोई वैदिक वैदिक संस्कृत नहीं है। कहानी गढ़ रहे हैं यहाँ। सबूत मांग दीजिए तो ये दिखाइए वो दिखाइए, खुद अपना सबूत लेके नहीं आएंगे। मैं इनको खोल खोल के हर चीज दिखाते रहूं, आप पूछ देने पर चुप। तो मैं इनको फिर से एक मौका देता हूं, इनकी बात सुन लेते हैं।
इनके पास देख लीजिए, याद रखिए लिंग्विस्टिक का इनके पास कोई सबूत नहीं है। बोल रहे हैं 1000 साल पहले आ गए थे, वहां से आप पूछ दीजिए भाषा कौन बोलते थे, तो वहां सेंट्रल एशिया से ये संस्कृत लेके आए थे। हाँ जी आर्यावर्त, कहाँ से आप संस्कृत लेकर आए थे, वैदिक संस्कृत बताइए जरा हमें।
जी, पहले तो अगर आपको बुरा लगा कि मैं बीच में बोल देता हूँ तो उसके लिए सॉरी और दूसरी बात अच्छा
नहीं नहीं, हमें कोई कोई बुरा की बात नहीं है। आप बस प्रश्नों का उत्तर दे दीजिए कि वैदिक संस्कृत आप कहाँ से लेकर आए थे, कितने साल पहले आपने वैदिक संस्कृत बनाई थी और किस तरह से बनाई थी, वो बता दीजिए।
ये तो इसका आंसर तो ब्राह्मणों के खून में ही मिल जाता है, जो कि जेनेटिक डाटा मैंने आपको दिया है।
मैंने आपसे पूछा है, वो जवाब दीजिए ना।
जी, बोलिए।
हम लोग उसका ब्लड सैंपल थोड़े जांच करने जा रहे हैं आपका ब्लड निकाल के। आप सीधे बताइए कितने साल पहले आपने जन्म लिया, कहाँ से लेकर आए वैदिक संस्कृत, वो पूरा क्लियर डाटा कीजिए।
हेलो, हेलो, आवाज़ आ रही है? पूरी पूरी हेलो, हाँ।
मैंने आपको बोलने को कहा है, आप अपना जवाब दीजिए। मैं बहुत देर तक बोल लिया ना, अब आपको समय दिया हूं, जब मैं आपको समय देता हूं आप बोलते ही नहीं है, और फिर जब मैं बोलूंगा तभी बोलेंगे आप।
अच्छा ठीक है, मैं बोल अच्छा।
आप अपनी पूरी बात यहाँ रखिए, जो जो पूछा हूँ सबका उत्तर दे दीजिए। संस्कृत की उत्पत्ति पूरा बता दीजिए, कहाँ से हुई, कैसे हुई, कहाँ से लेकर आया, या जन्म दिया तो कैसे जन्म दिया, वो पूरा आप बता दीजिए, फिर हम आगे बढ़ते हैं। बोलिए।
देखिए अ, संस्कृत वैदिक संस्कृत आर्यों की भाषा है, नंबर 1 आर्य कौन है? आर्य आर्यन एंसेस्ट्री ब्राह्मण अ, इंडिया में सबके में पाई जाती है। तो ये पहली बात तो आपकी गलत हो गई कि जो ब्राह्मण है विदेशी। दूसरी बात समय के साथ परिवर्तन होता रहता है और वैदिक भाषा इसी में चली गई। जी, इतना ही कहना था मुझे।
ए, एक मिनट, एक मिनट, आपने क्या कहा कि वैदिक संस्कृत आर्यों की भाषा है, आपने ये कहा?
जी।
और आर्य कौन है?
यस।
आर्य कौन है?
Are Arya India में जितने 1.5 बिलियन पॉपुलेशन है, उनके एंसेस्टर्स।
मतलब आप ये कह रहे हैं कि पूरा भारत के लोग ही विदेश से चले आए आज से 4000 साल पहले, 3000 साल पहले, आप ये कहना चाह रहे हैं?
अ, एक हिसाब से देखा जाए तो जी, बिल्कुल, हाँ।
हाँ, तो यहीं पे आप गलत हो गए ना, आप खुद गलत हो गए या मुझे गलत बता रहे हैं।
हाँ।
आपकी थियरी यहीं पे गलत हो गई, आपने कोई स्टडी नहीं की है। ये पता नहीं कहाँ का ये आप लेकर आए हैं, यहाँ पे भी कहीं यहाँ पे यहाँ पे कहीं नहीं लिखा है कि सारे के सारे भारत के लोग जो है 3000 साल पहले आए हैं, कहीं नहीं लिखा है।
मैंने आपको दिया है।
अरे भारत में सिंधु घाटी सभ्यता है, यहाँ पे अभी खेजड़ी जो वहाँ पे तमिलनाडु में, भारत के अन्य क्षेत्रों में जगहों पे सबूत के सबूत, सबूत के सबूत मिल गए।
कीलड़ी, हाँ।
आप कह रहे हैं 3000 साल पहले ये लो, लोग आए थे। यहाँ पे ऑलरेडी पुरानी सिविलाइजेशन है 4000। अभी सिनौली की जो खुदाई हुई वहां पे जो चीजें मिली, ट्राइबल्स के मिले, वो सारी 3000 साल से पहले की है। और आप बोल रहे हैं कि 3000 साल पहले पूरे भारत में लोग आ गए विदेश से। पता नहीं कहाँ से आप पढ़ के आए हैं भाई।
उनके पूर्वज आए थे सर।
उनके पूर्वज आ गए, अब तो सभ्यता कहाँ से मिल गई फिर? उससे पहले की सभ्यता कैसे मिल गई फिर? उससे पहले की सभ्यता अगर 3000 साल पहले आए तो उससे पहले की सभ्यता भारत में क्यों मिल रही है?
ये जो
मैं ये पूछ रहा हूँ आपसे।
क्योंकि अ, कन्फ्यूजन क्या होता है मैं आपको बताता हूँ। बोलने का मौका है ना मुझे मतलब मैं बोल लूँ ना अभी?
मैंने कभी रोका है आपको? बोलिए ना आप।
<chuckles> नहीं, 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 जैसे मतलब ये मेरा ट- टर्न है ना बोलने का, मेरा ये तो मैं ही बोल लेता हूँ। इंडिया में जो आर्यन है, वो जब इंडस वैली civilization बन रही बन रही थी, तो आर्यन उसी समय आ गया था। जो कन्फ्यूजन होता है कि जो स्टेप एंसेस्ट्री है, यानी कि जो बाहर से आया है, वो आर्यन एंसेस्ट्री नहीं है। जी, मैंने बोल दिया, अब आपको कुछ कहना हो तो बताएँ।
अच्छा, ये संस्कृत कौन बोलता था? आज तक संस्कृत कौन बोलता है या संस्कृत में लिखता कौन है वैसे? और ये संस्कृत में पीढ़ी दर पीढ़ी जो है, पीढ़ी दर पीढ़ी ढो कर लाने की बात कौन करता है?
संस्कृत तो आर्यन लैंग्वेज है। तो ये भी आर्यन लैंग्वेज ही है।
हैं?
क्या है?
हेलो, आर्यन लैंग्वेज है, आर्यों आर्यों की भाषा।
तो ये बाकी की अच्छा और पाली प्राकृत क्या है?
ये भी आर्यों की भाषा है।
ये आर्यों की भाषा है पाली प्राकृत।
जी।
तो पहले कौन है, पुरानी कौन है, पाली प्राकृत या संस्कृत?
अब देखिए जैसे पाली और वैदिक संस्कृत को टाइमलाइन एक साथ लगा सकते हैं।
ये तो बड़ा कमाल की हो गई।
हाँ।
तो आपके ब्राह्मण लोग को पाली आती थी?
अब आती ही रही होगी। मतलब अब ये तो ऐसी बताई थी कि भोजपुरी और मैथिली आती है कि नहीं, किसको दोनों ही आती है।
हम्म, तो कुछ तो लिखे होंगे ना, कुछ तो पढ़े होंगे ना आपके ब्राह्मण लोग, कुछ तो लिखे होंगे ना पाली में?
जी बिल्कुल, मैं रिसर्च के ही बेसिस पे बात कर लिखे हाँ बोलिए।
आपके ब्राह्मण लोग पाली अगर आती थी तो पाली में कोई किताब तो लिखे होंगे ना, कोई ना कोई किताब तो लिखे ही होंगे। जब इतनी सारी किताबें लिखी है उन्होंने संस्कृत में, तो पाली में कुछ ना कुछ तो लिखे होंगे, पाली आती होगी तो। क्यों?
अगर लिखित प्रमाण नहीं है, इसका क्या मतलब है कि वो चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती थी?
अगर लिखित प्रमाण नहीं है तो उसके और भी प्रमाण होने चाहिए ना, तो कोई सा भी तो प्रमाण दे दो, कोई तो प्रमाण होना चाहिए, या कोई भी प्रमाण ही नहीं है इसीलिए हम मान ले क्योंकि कोई कह रहा है।
अरे सर, इसका सारा फिलोलॉजिकल एविडेंस तो है।
हम्म।
नहीं नहीं, बिन किसी कहने पे क्यों मान, फिलोलॉजिकल एविडेंस तो है ही।
हाँ बोलिए। तो वही तो बोल रहा हूँ ना, तो वही तो बोल रहा हूँ कि जो व्यक्ति पीढ़ी दर पीढ़ी कोई चीज ढो के ला रहा है और भारत में वो लैंग्वेज ही नहीं पाई जा रही है।
हाँ हाँ।
भारत में कहीं पे जिस क्षेत्र को आपने बताया उस क्षेत्र में कभी वैदिक संस्कृत थी ही नहीं। पश्चिम का जो इलाका है, जो भारत के पश्चिम का इलाका है, भारत का जो पश्चिम का इलाका, ये आपने अपने तरफ से कहा है, भारत के पश्चिम इलाका में कोई वैदिक संस्कृत के सबूत ही नहीं मिले हैं।
वैदिक संस्कृत बहुत पुरानी लैंग्वेज है सर।
तीन हजार साल पहले तो बहुत भूल जाइए, कोई वैदिक संस्कृत का सबूत नहीं मिला है। संस्कृत का ग्रामर कौन विकसित किया था?
आप सबूत सिर्फ अ, बोलूं मैं?
संस्कृत का ग्रामर किसने विकसित किया था? हाँ बोलिए ना, संस्कृत का ग्रामर किसने विकसित किया था बताइए?
पाणिनि।
कितने साल पहले पैदा हुए थे पाणिनि?
अभी तो इस पे अ, बहुत सारे स्कॉलर कहते हैं फिफ्थ सेंचुरी बीसी, कुछ सेवन सेंचुरी बीसी। जी सर।
पाणिनि ने कितने कितने सूत्रों की रचना की थी?
अभी इसका तो आइडिया नहीं है।
आज पाणिनि के नाम पर कितने सूत्र हैं?
इसका भी नहीं आइडिया है।
तो आपको सही में संस्कृत का तनिक भी आइडिया ही नहीं है। भारत में सेवेंथ सेंचुरी तक पाणिनि के नाम पर सिर्फ एक हजार सूत्र थे, और क्लासिकल संस्कृत लिखने के लिए जो इसमें आपने रामायण, महाभारत, उपनिषद ये सारी चीजें और आज का वेद वेद सब जो लिख रखा है, उसको लिखने के लिए चार हजार जो आज अवेलेबल है पाणिनि के सूत्र वो होने चाहिए, अन्यथा आप संस्कृत लिख ही नहीं सकते। आपका जो व्याकरण जो आप इस्तेमाल करते हैं वो नहीं इस्तेमाल कर सकते, वो छोड़ दीजिए, सत्रहवीं सदी की सिद्धांत कौमुदकी के बिना आप नहीं लिख सकते। तो आपकी ये जितनी बातें थी अभी तक हवा हवाई की, एक तीन हजार साल पहले वैदिक संस्कृत थी, वो यहीं पे टाई टाई फिस हो जाती है। दूसरी बात कि पाणिनि आपका ब्राह्मण नहीं था, न उसका कोई चेला ब्राह्मण था, वो बुद्धिस्ट लोग थे जो उसके एक हजार सूत्र को पढ़ते थे या पढ़ाते थे। आपके ब्राह्मणिज्म में कहीं नाम ही नहीं आया है कि पाणिनि के नाम पर आपने कोई गुरुकुल चलाया हो। वो बौद्धों के विश्वविद्यालय पढ़ाते थे, वो पाणिनि के सूत्र पढ़ाते थे, वो उनके थे, आपका इससे कुछ लेना देना ही नहीं है। और अगर ऐसा कुछ रहता तो आपके पाणिनि के जितनी भी चीजें हैं वो बौद्ध भिक्षु अपनी बात नहीं लिख रहे होते उसमें, बल्कि आपके ब्राह्मण लोग लिख रहे होते, पाणिनि का जिक्र कर रहे होते। ये नहीं बताते कि पाणिनि ने चार हजार सूत्र बनाया, बल्कि वो ये बताते कि पाणिनि ने एक हजार सूत्र बनाया और बाद में ब्राह्मणों ने चार हजार सूत्र किया। लेकिन आपके ब्राह्मणों ने क्या लिखा है कि पाणिनि ने चार हजार सूत्र बना दिए, यानी आपके ब्राह्मणों ने पाणिनि को तब जाना जब सेवेंथ सेंचुरी के बाद चार हजार सूत्र बन चुके। 11th century में अल-बरूनी आया, उसने बताया कि पाणिनि से पहले 3 और बौद्ध भिक्षु थे जिन्होंने व्याकरण की रचना कर दी थी और पाणिनि ने 1000 सूत्र की रचना की और उसके किताब का नाम उस समय पाणिनि था। लेकिन आपके ब्राह्मण बताते हैं कि पाणिनि के किताब का नाम अष्टाध्यायी है। 8 अध्याय उस समय नहीं होते थे, 8 अध्याय आपके ब्राह्मणों ने 11वीं सदी के बाद बनाया है। आपका पूरा संस्कृत जो जिसको आप बोल रहे थे इससे 3000 साल पहले, तब अस्तित्व में नहीं था। 11th century के बाद आप लोगों ने उसकी रचना की है, सारा चीज बना के लिखा हुआ है। आप शुरू से ही गलत थे, शुरू से ही आप गलत थे।
मैं बोल लूँ अब सर?
आप बोलिए, बोलिए आप।
लेकिन सर अ, जैसे सारे स्कॉलर तो बोलते हैं पहले वैदिक संस्कृत आई, फिर संस्कृत आई, फिर उसके बाद पाली प्राकृत आई। अभी ये स्कॉलर बोलते हैं, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, तो मैं आप पहले ही ले लीजिएगा उस बात को with a bag of salt. तो बताइए फिर क्या पुरानी बोलते होंगे, क्योंकि बहुत सारी बुद्धिस्ट टेक्स्ट भी तो संस्कृत भाषा में।
आप जो आपको कहता है ना, जो स्कॉलर बोलते हैं, जो आपके स्कॉलर कहते हैं ना, वही स्कॉलर आपको कहते हैं कि आप विदेशी हैं। वही स्कॉलर आपके dna आर वन एन को विदेशी बताते हैं, जो स्कॉलर कहते हैं, और वही आर्यन माइग्रेशन को सपोर्ट करते हैं।
सर अगर मैं आप
ये सारा खेल आर्यन माइग्रेशन का सपोर्ट का है। आप जो चीज दिखा रहे हो यहाँ पे, इसने कभी इस चीज को डिनाई नहीं किया है कि आर्यन माइग्रेशन नहीं हुआ है। ये पूरी तरह से ब्राह्मणों को विदेशी साबित करने के लिए सारी चीजें आ रही हैं, समझ रहे हैं ना?
मैंने भी नहीं किया सर।
लैंग्वेज जो है, संस्कृत लैंग्वेज, संस्कृत लैंग्वेज आप जो बोल रहे हैं ना, अगर संस्कृत लैंग्वेज आप लोगों का आर्यों का भाषा होता तो सारे भारत में जिसको आप बोल रहे हो कि सारे के सारे बाहर से आए हैं, वो सारे के सारे लोगों को संस्कृत आ रहा होता।
ब्राह्मण ही नहीं बहुत लोग विदेशी साबित होते हैं।
आप किसी को बाइकट नहीं करते कि तू नीचा है, हम ऊँचा है, हम ही संस्कृत पढ़ेंगे, ये संस्कृत पढ़ेगा तो ये वेद पढ़ेगा तो इसके कान में ठूस के डाल देंगे। अगर ये सारे लोग बाहर से आए होते तो सबके पास अपना अपना वेद होता, समझ रहे हैं ना?
मैं बोलूं
देखें, जब मैं बोल रहा हूँ तब आप कह रहे हैं बोलूं, और जब मैं आपको कह रहा हूँ तो आप दो शब्द बोल के चुप हो जा रहे हैं।
मैं बोलूं
बोलिए आप, बोलिए।
नहीं अ, बोलूँ ना सर, मतलब मैं वो मतलब एक्सप्लेनेशन खत्म कर लेता हूँ तो मैं माइक म्यूट कर देता हूँ कि जैसे डिस्टरबेंस ना हो, बस इसीलिए बोलूँगा मैं बोल लेता हूँ। तो सर वैसे तो बुद्धिस्ट टेक्स्ट भी तो हैं जो लोग कहते हैं, स्कॉलर्स ही कहते हैं कि जो संस्कृत में मिलते हैं, अब उस पर आप क्या बोलेंगे सर, आप बताइए।
देखिए, फिर आपने दो शब्द बोला, चुप हो गए। मैंने आपको पूरा समय दिया था कि पूरा एक्सप्लेन करके बताइए ना कि कौन स्कॉलर कहता है, बुद्धिस्ट का कौन सा किताब जो है संस्कृत में मिला है, कितना पुराना मिला है, उसके एविडेंस क्या मिले हैं, पूरा बताइए ना, फिर मैं आपको खोलता हूँ अच्छी तरह से, बताइए ना पूरा।
हाँ तो सर इतना ही बोलना रहता है। अभी अब इतना ही है, मैंने जहाँ तक जितना मैंने पढ़ा है उसमें ज्यादातर जो इंडोलॉजिस्ट हैं, स्कॉलर हैं, वो कहते हैं कि बुद्धिस्ट के भी बहुत टेक्स्ट हैं जो संस्कृत भाषा से मिलते हैं या फिर उसी में लिखे गए हैं करीब करीब। इतना ही कहना था सर, अब आप बोलिए जितना बोलिए।
देखें, आपके स्कॉलर और कोई नहीं है, आपके ही ब्राह्मण हैं, और कोई आपका स्कॉलर है नहीं। आपके ब्राह्मण लोगों का क्या है कि उन्होंने सबसे पहले कहा कि हम विदेशी। सारे ब्राह्मणों ने अपने को पहले विदेशी घोषित किया, सारे ब्राह्मणों ने अपने को विदेशी घोषित किया, सबने अपनी किताब लिख लिख के घोषित किया।
फॉरेन के स्कॉलर की बात कर रहा हूँ सर।
ये भारत से यहाँ के जो बहुजन लोग थे उस समय शिक्षित नहीं थे, तो इन्होंने इनका शिक्षा रोकने का भी काम आपके ब्राह्मणों ने किया। आपके ब्राह्मण को भारत की कोई भी लिपि भाषा नहीं आती थी।
बहु
आर्यावर्त, आपके ब्राह्मण को भारत की धम्म लिपि नहीं आती थी, उनको ना पढ़ने आती थी ना लिखने आती थी। उनको सम्राट अशोक के इंस्क्रिप्शन नहीं पढ़ पाते थे, वो गुप्त वंश के लिपि नहीं पढ़ पाते थे, न उसकी चीज़ों को समझ पाते थे, न पाल वंश का पढ़ पाते थे। ये सारी चीज़ें अंग्रेज आके पढ़ के गया है। आपका पूरा इतिहास सही से खंगाला जाए तो ये पता चलता है कि आपको पिछले हजार साल का कोई इतिहास आपको नहीं पता था। आपको किसी राजवंश के बारे में तक में नहीं पता था। आपने झूठी-झूठी बातें गपोड़-गपोड़ के पब्लिक को बेवकूफ बनाया। आपने रामायण लिख के दिया, महाभारत लिख के दिया, वेद कभी लिख के नहीं दिया। अब वेद को बोलते हो कि हम पीढ़ी दर पीढ़ी ढो के लाए हैं, तो भैया रामायण महाभारत फिर आप कहाँ से लेकर आ गए थे? वो कैसे लिख पा रहे थे जब वेद नहीं लिखते थे तो? तो आप लोग जब जब जहां जहां आप फंसते थे वहां वहां आपने एक नई नई थियरी दी। यहाँ भी आप पार्टिकुलर स्कॉलर कहते हैं, भाई बुद्धिस्ट जो है सम्राट अशोक के समय कोई संस्कृत नहीं पाया गया, बुद्धा के समय में कोई संस्कृत नहीं पाया गया, न महावीर के समय में कोई संस्कृत पाया गया। बुद्धा ने देश के जितने भी स्कॉलर थे, जितने भी लोग विद्वान थे, सबसे उनकी डिबेट हुई, सबसे उनकी चर्चा हुई। अगर किसी को संस्कृत आती तो उन लोगों के टेक्स्ट में आ जाता कि ऋग्वैदिक ब्राह्मण से इनका डिबेट हुआ था, यजुर्वेद के ब्राह्मण से डिबेट हुआ था, सामवेदी ब्राह्मण से डिबेट हुआ था, वो सारी चर्चाएं कर देते बुद्धिस्ट लोग। जैन से भी आपके ब्राह्मणों का कोई डिबेट नहीं हुआ, नहीं तो वो भी लिखते कि हमारा ना ऋग्वैदिक ब्राह्मण से, सामवेदिक ब्राह्मण से, यजुर्वेद अथर्ववेदी ब्राह्मण से डिबेट हुआ। किसी ने नहीं लिखा। आपका अस्तित्व था ही नहीं ना उस समय।
पर
अगर आपका होता तो आपकी संस्कृत भी उस समय मिल जाती, उसके भी सबूत मिल जाते। आप लोगों ने एक झूठा प्रचार, फिर देखिए फिर आप डिस्टर्ब कर रहे हैं।
पर सर जिस
जब मैं आपको बोलने को कह रहा हूँ तो आप दो बोल के चुप, और जब मैं बोल रहा हूँ तब डिस्टर्ब कर रहे हैं।
ठीक है ठीक है, नहीं बोलूँगा नहीं बोलूँगा।
आपके ब्राह्मण ने आपकी ये हालत थी कि आप लोगों ने एक झूठा प्रोपेगेंडा फैलाया कि बुद्धा से पहले आपके ही ब्राह्मण संप्रदाय को सब लोग मानते थे। अरे भैया ब्राह्मण, आपको जब पाली आती नहीं थी, प्राकृत आती नहीं थी, संस्कृत की आप बात कर रहे हो कि आप संस्कृत बोलते थे और यहाँ के लोगों को संस्कृत आती नहीं थी, तो कौन सी भाषा में संपर्क सूत्र करते थे? हुँ? पूरी दुनिया लिखवा रही थी या आप इतने विद्वान होके एक ऐसी भाषा जन्म देके जो भाषा जिसका ग्रामर करता ही सातवीं आठवीं ग्यारहवीं सदी तक ग्रामर नहीं बना पाया था, और आप बिना ग्रामर के ही इतनी मोटी मोटी किताबें लिख रहे थे। हुँ? आपकी सारी थियरी ही झूठी है, ए टू जेड झूठी है। आप विदेशी इसलिए हो क्योंकि आप लोगों ने विदेशियों के साथ मिलके पूरे भारतीयों के साथ गद्दारी की है। आपकी गद्दारी की दस्तान ये है कि आप लोगों ने क्या-क्या गद्दारी की है कि भारत के लोगों को सबसे पहले गुलाम कौन बनाता है? जो विदेशी आता है, जो हार जाता है, उसको गुलाम बनाता है। और आपने गुलाम कब बनाया? जब विदेशी आया उसके साथ मिलके यहाँ के लोगों को नीच नीच कहना शुरू कर दिया, उसके साथ सत्ता के चाटुकारिता में आपने अकबर को अपना ब्राह्मण भाई बना लिया। अकबर तो विदेश का था, आपका ब्राह्मण भाई कैसे बन गया है? तो आप लोगों की गद्दारी की ये दास्तान है कि आपने शुरू से ही कहा कि आप विदेशी हो, विदेशी हो। आप लोगों को पता था कि आप विदेशी हो, इसीलिए आप लोगों को यहाँ की लिपि भाषा कुछ नहीं आती थी। समझ रहे ना? आपकी ये कहानी है।
आप कहीं से कोई कागज़ का टुकड़ा कुछ भी लाके यहाँ दिखा दीजिए तो हमारे पास ऐसे टुकड़ों की भरमार है। चाहे बामसाद का उठा के देख लीजिए, वो लाइन से उठा के रख रखा है कि सब के सब विदेशी हैं। महिलाओं तक का उसने जाँच करके बता दिया है कि भारत की महिलाएँ यहाँ की नेटिव है, आप लोगों ने महिलाओं से शादी कर कर के और आप लोगों ने ब्राह्मण या जो भी चीज़ बनाया है। तो ये पूरा का पूरा डेटा पड़ा हुआ है, ये जो आप दिखाने लाए थे ना, ऐसे तमाम तरह के रिसर्च भरे पड़े हुए हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि आप लोगों के पास कोई जवाब नहीं है, जो हमारे जो हम लोगों के जो क्वेश्चन है उसका आपके पास जवाब नहीं है। दुनिया में आज तक नहीं देखा गया है कि कोई व्यक्ति अपने ही धर्म के लोगों को गुलाम बना के रखता हो, नीच बना के रखता हो, अछूत बना के रखता हो। आपने रखा है और आज आप हमें बताने आ रहे हो कि आप भी विदेश से आए हैं और सब लोग यहाँ विदेश से आए हैं। आप बता रहे हो कि हम सब एक थे, अब आ रहे हो बताने के लिए, जबकि आपके अंदर जातिवाद कूट-कूट के भरा हुआ है। बोलिए अब क्या कहना है आपका? बोल लीजिए।
अच्छा बोल लूँ ना सर?
हाँ, बिल्कुल बोलिए ना, मैं मना किया क्या मैंने? बोलिए।
नहीं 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 मैं पूछ रहा था। तो जैसे आपने सर बोला कि एविडेंस संस्कृत का नहीं मिलता है, एक पॉइंट वो, और कि ब्राह्मणों ने आके बहुजनों को मतलब गलत किया, बुरा कर दिया, स्लेव बना लिया। तो पहली बात तो बहुजनों से ज्यादा बहुजन तो ब्राह्मण है, पहला आंसर। दूसरा आंसर सर, जिस बुद्धिस्ट टेक्स्ट की आप बात करें उस बुद्धिस्ट टेक्स्ट को तो
आप आप सुनते नहीं हैं ध्यान से, ध्यान से सुनते नहीं हैं ना आप मेरी बात को। हाँ, बोलिए, बोलते जाइए।
और फिर जिन बुद्धिस्ट टेक्स्ट की आप बात करें वो उन टेक्स्ट को भी तो स्कॉलर्स ने, बहुत स्कॉलर्स ने, माइक विट्जेल हो गया या फिर नीनो डेनिनो हो गया, इतने सारे लोग बोला है कि सारे टेक्स्ट सारे टेक्स्ट संस्कृत भाषा में है, बुद्धिस्ट टेक्स्ट मतलब संस्कृत भाषा में।
हुँ। हुँ। तो आपने अपने वेदों को क्यों नहीं लिख दिया संस्कृत में? जब बुद्धिस्ट संस्कृत में लिख रहे थे तो आप काहे नहीं लिख रहे थे फिर? आप भी तो अपनी कोई किताब लिख लेते ना।
ये
आपने क्या झूठा बनाया कि हम पीढ़ी दर पीढ़ी को पोढ़ रहे थे? बुद्धिस्ट संस्कृत में लिख रहा था, आप पीढ़ी दर पीढ़ी को पोढ़ रहे थे। मतलब कितना चतुर चालाक थे आप, बताइए। पूरी दुनिया मोबाइल यूज़ कर रही है तो आपने मोबाइल नहीं यूज़ कर रहे हो क्या? आप छोड़ दिए हो क्या मोबाइल? पूरी दुनिया घर में वॉशरूम बना रही है तो आप अपने घर में वॉशरूम नहीं बनाए हो क्या? खेतों में जाते हो क्या आज आप? हुँ? पूरी दुनिया लैपटॉप यूज़ कर रही है, कंप्यूटर यूज़ कर रही है, बिजली यूज़ कर रही है, तो आज आप नहीं यूज़ कर रहे हो क्या? आज आपका धर्म आड़े नहीं आ रहा है क्या? पूरी दुनिया सबने कुरान लिख लिया, बाइबल लिख लिया, त्रिपिटक लिख लिया, तो आपने क्या वेदों को नहीं छपवाया, नहीं लिखा क्या? आज क्यों करवा लिया? दरअसल पूरी दुनिया जो काम करती थी वही काम आप करते थे।
तो
आपने ये झूठी बात फैलाई है कि आप पीढ़ी दर पीढ़ी लेकर आए हो। अगर आपके पास वेद होता तो पूरी दुनिया जैसे लिख रही थी आप भी लिखते। ये आपने भारत के लोगों को धोखा देने के लिए झूठी अफवाह फैलाई, क्योंकि सब लोग लिख रहे थे, आप ही ऐसे चतुर चालाक थे कि नहीं लिखेंगे।
सर कोई स्कॉलर है जिसने बोला कि बुद्धिस्ट की बुद्धिस्ट टेक्स्ट जो है वो संस्कृत में नहीं किसी और भाषा में, ऐसा कुछ कोई स्कॉलर हो या फिर कुछ हो, आप तो बता दीजिए मुझे।
बोलिए आर्यव्रत। देखें, संस्कृत जिसको आप कह रहे हो, वैसा कोई संस्कृत उस समय पाया नहीं जाता था, समझ रहे हैं? उसको कहा जाता है बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत।
मैं नहीं मैं नहीं कह रहा हूँ मैं
सुन लीजिए आर्यावर्त, अब मैं स्कॉलर फ़स्कॉलर नहीं मानता, मैं आपके किसी स्कॉलर को नहीं मानता मैं। मैं किसी भी, जब तक वो स्ट्रॉन्ग साक्ष्य ना प्रस्तुत कर दे, और ऐसा कोई भी स्कॉलर हो, मेरा ओपन डिबेट चैलेंज है, आके यहाँ पे सबूत दे के डिबेट कर ले मुझसे। कोई भी आपका जो स्कॉलर हो एक्स वाई जेड।
सर कोई इस, इसकी कोई बुक होगी या फिर कुछ पढ़ने के लिए कि बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत कुछ ऐसा पढ़ने लगे?
कोई भी। सब है, बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत है, पूरा डिक्शनरी भरी पड़ी हुई है, आप क्या बात कर रहे हैं यहाँ पे। एवोल्यूशन होता है ना, पाली प्राकृत थी यहाँ पे, पाली प्राकृत से हाइब्रिड के बाद से धीरे-धीरे फिर आपका संस्कृत जन्म लेता है, फिर क्लासिकल संस्कृत आता है।
ये विकास हुआ है, 3-4 क्लासेस में उसका विकास हुआ है।
कोई कोई ऐसा एविडेंस हो तो सर दिखा दीजिए, मैं देखना चाहूँगा ज़रूर।
हम्म। आप पुरानी वीडियो नहीं देखते क्या मेरी?
नहीं सर, अभी नहीं, मैंने तो अभी स्टार्ट किया देखना आपका।
अभी देखना स्टार्ट किया है तो हम्म हम्म है ना।
कोई बुक या फिर पुस्तक जैसे।
बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत बौद्धों की किताब है। बौद्ध लिख रहे थे, या ब्राह्मण के पास अगर संस्कृत होता तो ब्राह्मण ही नहीं लिखता। आपको लगता है ऐसा? ऐसा कभी नहीं होता है। जिसके पास रहता है जो चीज वो जरूर लिखता है। ये देखिए बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत क्या होता है, ये ये देख लीजिए, ये दिख रहा है आपको?
हाँ, दिख तो रहा है सर।
हम्म क्या लिखा हुआ है?
थोड़ा इसके नीचे चलिए, थोड़ा मैं देखना चाहूँगा बुक के बारे में और।
पर क्या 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 लिखा हुआ है, जरा पढ़िए ना इसको, क्या लिखा हुआ है?
Buddhist Hybrid Sanskrit by Franklin Edgerton Sterling, Professor of Sanskrit and Comparative Philology, Yale University.
हम्म लिखा है ना, ग्रामर है उस।
इस बुक के पैराग्राफ नंबर 1.4 पे चलेंगे आप?
बिल्कुल बिल्कुल चलेंगे, ये देख लीजिए ना, ये दिख रहा है आपको?
हाँ, अच्छा ये बुक है।
दिख रहा है ना, table of contents and volume 1।
Buddhist Sanskrit नाम है ना बुक का? जी जी जी, दिख रहा है, दिख रहा है।
हम्म दिख रहा है ना?
जी सर, दिख तो रहा है।
वो बुद्धिस्ट जो लिखते थे उसको बुद्धिस्ट हाइब्रिड कहा जाता था, यानी पाली प्राकृत हाइब्रिड कहा जाता था। और तब जाके धीरे धीरे पाणिनि का उस समय सुत ही विकसित नहीं हो पाया था, ना कोई और था, ये धीरे धीरे विकसित हुआ है तब जाके आया हुआ है। ये पढ़ लीजिए प्रीफेस क्या लिखा हुआ है, पढ़ लीजिए।
ये थोड़ा सा थोड़ा बड़ा कर देंगे सर, दिख नहीं रहा है, मेरा मोबाइल छोटा है।
और बड़ा कर दूं मैं?
Early two decades ago, I began tentative study which have grown into present work. ये तो प्रीफेस है ना?
हाँ तो प्रीफेस है तो पढ़ लीजिए ना, कुछ कहेगा ना ये, कुछ तो बताएगा आपको।
The first attempt at a description of the grammar and lexicon of Buddhist hybrid Sanskrit, by no means all but the major part of my research activity during these two decades have gone into this work. I know that especially the dictionary falls short of that. I wish it were here if I could. तो इसको इसको कहाँ तक पढ़ना है मुझे?
आप देख लीजिए, मैं तो आपके लिए खोला हूं कि आप पढ़ के देख लीजिए बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत क्या होता है।
और थोड़ा और नीचे चलेंगे मुझे बुक।
इसमें लिखता है, देखें इसमें क्या लिखता है कि I have deliberately excluded words and forms occurring with the same meaning in standard Sanskrit. समझ रहे हैं? जो स्टैंडर्ड संस्कृत है, यानी आप लोग जो क्लासिकल संस्कृत बना रखे हैं, उसमें से उसने कहा है कि जानबूझ के उन शब्दों को हटा दिया है, क्योंकि आप लोगों ने जब इंस्क्रिप्शन पढ़े थे, पूरे अंग्रेजों ने और ब्राह्मणों ने मिलकर जो इंस्क्रिप्शन पढ़े थे, तो बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत का मतलब आप लोगों ने अपने क्लासिकल संस्कृत की तरह निकालने की कोशिश की थी, जबकि उसका मीनिंग जो है वो बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत की तरह निकलना था। वो पाली प्राकृत से प्रभावित होना चाहिए था, क्योंकि पहले जो है उसके पहले पाली प्राकृत चलती थी, अब बुद्धिस्ट की भाषा। आप लोगों ने बुद्धिस्ट इंस्क्रिप्शन को भी अपने क्लासिकल संस्कृत की तरह पढ़ के और जानबूझ के ये दिखाने की कोशिश की कि ये संस्कृत का इंस्क्रिप्शन है, संस्कृत का इंस्क्रिप्शन है। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, येल यूनिवर्सिटी से ये पब्लिश्ड हुआ है। तो इसीलिए मैं आपको दिखाया कि आप लोग क्या करते हो, जिसको बार बार कहते हो संस्कृत, वो संस्कृत नहीं है, बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत है।
अच्छा सर।
आप लोगों ने क्लासिकल संस्कृत जो है, अगर आप लोगों को ये चीज आती होती तो जरूर ये भी आपको पता होता कि कौन सी लिपि में लिख, लिखा जा रहा है। किसी भी ब्राह्मण को धम्म लिपि के बारे में नहीं पता था, और जितने भी बुद्धिस्ट ने किताबें लिखी वो सारी की सारी धम्म लिपि में लिखी थी, समझ रहे हैं ना?
सर जी
इस लैंग्वेज को भी धम्म लिपि में लिखा, लेकिन आपकी क्लासिकल संस्कृत धम्म लिपि में नहीं लिखी जा सकती है, याद रखिएगा। अब बोलिए।
सर जी इस बुक का पहला चैप्टर खोल सकते हैं? ये बुक ऑनलाइन अवेलेबल है?
बिल बिल्कुल अवेलेबल है, खोल के पढ़ लीजिए आप, अवेलेबल ही अवेलेबल है। ये पा-, ये ग्रामर है ना, बिब्लियोग्राफी एंड एब्रिविएशन, ये तो ग्रामर है, ये दिखा रहा है ना शब्द का।
अच्छा अच्छा अच्छा।
जैसे अभी अभिधक शब्द है, तो अभिधक जो है इसको क्या हो जाएगा यहाँ पे, अभिधर्माकोशा, और ट्रांसलेशन होगा लावेले पोशिन पेरिशन लुयाना, ये मेनी टेक्निकल वर्ड उसका, हाँ जो उसने किया है उसका नाम दिया है 1923-31 में।
अच्छा ये ऑथर का नाम है क्या ये?
दरअसल इसने दिखाया है कि जो बुद्धिस्ट हाइब्रिड बीएचएस कहते हैं इसको, इसने ये दिखाया किसी शब्द को आप बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत में कैसे उसको लिखा जाएगा, क्लासिकल संस्कृत में कैसे लिखा जाएगा और उसका मतलब क्या होगा।
हम्म हम्म।
गड़बड़ी क्या होती है कि आप किसी भी बुद्धिस्ट शब्द को संस्कृत की तरह पढ़ के या संस्कृत की तरह मीनिंग निकाल देंगे तो वो गलत हो जाएगा। इस पर इस बंदे ने काम किया था। ये सारा आप देख लीजिए, सारे शब्दों का इसने अदर, अच्छा ये एब्रिविएशन था ना वो, यहाँ पे ग्रामर अभी निकालेगा नहीं।
हाँ ये तो है।
हम्म, इंट्रोडक्शन ये देखिए, हम्म, यहाँ पे लिख रहा है ना, one is standard Sanskrit used by example by the poet Ashvaghosha attributed to the second century AD.
हाँ।
Buddhist religion text have been preserved in the list four Indic languages. तो ये सारी चीजें बताएगा, लेकिन इनके मीनिंग जो हैं वो किस तरह से निकलेंगे, तो बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत पाली प्राकृत की तरह से, आपके क्लासिकल संस्कृत की तरह नहीं निकलेंगे, समझ रहे हैं?
सर जैसे ये ये जो पैराग्राफ 1.4 है उसमें लास्ट में देखिए ब्रैकेट के बाद क्या लिखा है?
हाँ। हम्म, बता दीजिए क्या लिखा है, बता दीजिए क्या आपको दिख नहीं पा रहा है।
मुझे दिख नहीं पा रहा है ना सर, कंप्यूटर से नहीं मोबाइल से हूँ सर। ये जो आपका कर्सर है उससे थोड़ा सा नीचे आएंगे, नॉलेज शब्द दिख रहा है 1.4 में? हाँ हाँ वो मोस्ट स्ट्राइकिंगली के आगे दिख रहा है, दिख रहा है मुझे दिख गया। हाँ ऊपर हो गया ना, ठीक है।
हम्म, हम्म, बोल दीजिए क्या लिखा है।
क्या लिखा है?
हम्म।
Most strikingly, however, Buddhist hybrid Sanskrit was also extensively influenced by Sanskrit from the very beginning of the tradition as it has been transmitted to us.
hmm. हम्म, हम्म, बताइए क्या कहेंगे, बोल दीजिए।
जी क्या कहेंगे आप? ये तो कह रहा है कि बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत संस्कृत से इन्फ्लुएंस हुई है।
हाँ तो यही तो मैं आपसे बोल रहा हूँ ना कि इन्फ्लुएंस उल्टे डायरेक्शन से हुई है ना। पहले शिलालेख किसका पढ़ा गया, शिलालेख पहले किसका पढ़ा गया?
यहाँ पे यहाँ पे तो कुछ और लिख रहा है, अभी आपने बोला था येल यूनिवर्सिटी का है।
अरे भाई तो लिख रहा है वही तो मैं, यही तो मैं आपसे बोल रहा हूँ जो आप समझ नहीं पा रहे हैं, उल्टे डायरेक्शन में हुआ है ना। पहले इंस्क्रिप्शन किसका पढ़ा गया?
<laughs>
<laughs> खाली ही, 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 हंस देने से सबूत नहीं हो जाता ना।
सत्रहवें पैराग्राफ पे चल चलिए जरा।
तो सबूत यहाँ सारा खेल सबूत का है, यही मैं बोल रहा हूँ, सारा खेल यहाँ सबूत का है, सारा खेल यहाँ सबूत का है।
तो अभी आपको हम दिखाते हैं आपके कपड़े, चलिए। अरे आप ही ना, आप ही की बुक है।
सब तो आप ही की बुक है तो सबूत दीजिए ना आप, यही तो मैं बोल रहा हूँ। इसने बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत, इसने जो है बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत, ये, ये बात कह रहा है कि आपके किसी संस्कृत का सबूत नहीं है।
चलिए सत्रहवें पैराग्राफ
ये पहला जो सबूत मिला है बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत का मिला है।
कहाँ कहा, कहीं नहीं कहा, अपने मन से।
सुनिए ध्यान से, आप लोगों का जो खेल है ना कागजी खेल, वो हम लोग बहुत अच्छी से समझते हैं। एक भी संस्कृत का सबूत नहीं मिला है और उल्टे डायरेक्शन में पढ़ा गया है। क्लासिकल संस्कृत कब मिला है? जब आपका देवनागरी लिपि आया है। पुराने जितने इंस्क्रिप्शन मिले उसको आपने क्या कहा? संस्कृत। लेकिन वो क्या है? बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत। अगर बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत से पहले आपका संस्कृत था तो एक इंस्क्रिप्शन आप मुझे सिंपल दिखा दीजिए। अभी जैसे बात हुई ना कि सेकेंड सेंचुरी में अश्वघोषा का, अश्वघोष तो बुद्धिस्ट था, तो उससे पहले आप एक सबूत सिंपल दिखा दीजिए ना, एक सिंगल संस्कृत का इंस्क्रिप्शन दिखा दीजिए। आप लोगों ने जितनी किताबें लिखी उसमें आप लोगों ने यही दिखाने का प्रयास किया कि आपका संस्कृत पुराना है, अब बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत बाद में आया है। तो ये जितने भी किताबें आप लोगों की पुरानी किताबें हैं जहां-जहां, हाँ दिखाइए, सबूत दीजिए मुझे, सबूत दिखा दीजिए मुझे, एक इंस्क्रिप्शन दिखा दीजिए मुझे, एक सिंगल इंस्क्रिप्शन दिखा दीजिए मुझे।
एविडेंस चाहिए आपको सर? ये पैराग्राफ पैराग्राफ नंबर 7 है।
एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, मैंने आपको यहाँ पे बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत दिखाया है, सबूत नहीं दिखाया है, समझ रहे हैं आप लोग? जो ये व्हाट्सअप छाप यूनिवर्सिटी, सुनिए एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, ये जो व्हाट्सअप छाप यूनिवर्सिटी आप लोगों की पढ़ाई है ना, हाँ वही बोल रहा हूँ, व्हाट्सअप छाप जो पढ़ाई होती है ना कि कहीं पे कुछ लिख दिया है वही सबूत हो गया, ये सबूत नहीं होता है, समझ रहे हैं?
अभी 10 मिनट पहले ही आपने बोला था। एक्सपोज हो चुके हैं हैं आप। तो एक्सपोज बोलते हैं, झूठ आप।
ये सबूत नहीं होता है। एक मिनट, मुझे मुझे बोलने देंगे? निकाल के फेंक दूंगा मैं यहाँ पे, बकवास करेंगे तो, ठीक है ना? यहाँ पे जब मैं बोलूं तो आपको शांत रहना पड़ेगा, आपको जब बोलने के लिए कह रहा हूं तो आपकी मुंह नहीं खुल रहा है, एक शब्द बोल कर चुप हो जा रहा है जब मैं बोल रहा हूं तो। यहाँ सबूत की बात मैं बोल रहा हूं, एक सिंगल सबूत मुझे दिखा दीजिए कि आपका बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत से पहले आपका संस्कृत का एक भी सिंगल सबूत मिला है। सबूत की बात है। आप लोगों ने जो कागजी खेल खेला है ना मिलके अंग्रेजों के साथ और सबके साथ कि केवल कागज पे लिख दो कि हमारा संस्कृत पुराना है, हमारा संस्कृत पुराना है, इससे आपका संस्कृत नहीं पुराना होता है। हम लोग आपके कागजी खेल को बहुत अच्छी से समझते हैं। यहाँ पे सिर्फ ये चीज दिखाई गई है, बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत दिखाया गया है, संस्कृत का नहीं दिखाया गया है। और इसका नाम भी बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत नहीं होना चाहिए, ये तो इस बंदे ने इसलिए रख दिया। आप तो इसे सोलोमन तो सीधे सीधे संस्कृत कहता है, आपका भंडारकर इंस्टीट्यूट तो कहता है इसको संस्कृत कहता है और आज वाले को क्लासिकल संस्कृत कहता है। आप लोगों का खेल हम लोग को बहुत अच्छी तरह से पता है ना। यूनिवर्सिटी बुद्धिस्ट खोल रहे थे, बुद्धिस्ट पढ़ा रहे थे, और आप जो है संस्कृत का इनके पास एविडेंस है, दीजिए ना मुझे एक सिंगल सबूत दे दीजिए कि कौन सा इंस्क्रिप्शन आपका बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत से पहले का मिला है, दे दीजिए मुझे। आर्यावर्त आपको मैं चैलेंज करता हूँ, एक सिंगल सबूत दे दीजिए मुझे। ये कागज पे व्हाट्सअप छाप की यहाँ पे लिख दिया है यही सबूत है, वहां पे लिख दिया, ये सब हम लोग नहीं मानते ना। एक सिंगल सबूत दिख-, दिखा दीजिए मुझे कि कहाँ पे आपका क्लासिकल सबूत मिला है, एक सिंगल सबूत बताइए कहाँ पे मिला है आपका।
जब मैं स्टार्टिंग में आया था तो आप कह रहे थे कि मैं रो रहा हूँ।
एक सिंगल सबूत मैं बोल रहा हूँ, एक सिंगल सबूत, एक रोने वाला काम नहीं यहाँ पे, रोने वाला काम नहीं यहाँ पे, रोने वाला काम नहीं चलेगा यहाँ पे।
<laughs> अब रो आप रहे हैं, बुक आप।
एक सिंगल सबूत मुझे संस्कृत का दिखा दीजिए, जिसको आपने कहा ना कि आप सबूत दिखा रहे हैं कि इन्फ्लुएंस्ड है, तो इन्फ्लुएंस है तो सबूत दिखा दीजिए भाई, कौन सा आपका पहले संस्कृत था जिससे इन्फ्लुएंस होकर बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत बन गया, दिखाइए मुझे, एक सिंगल सबूत दिखा दीजिए मुझे, दिखाइए भाई।
ठीक है, ठीक है, तो जो बुक आपने खोली थी बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत,
क्या हुआ थी? तो क्या हुआ? नहीं क्या हुआ? नहीं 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 क्या हुआ क्या भाई?
तिलमिलाए से लग।
अरे आप रो रहे हैं ना यहाँ पे, रोने तो आप लगे, सबूत मांग दिया तो आप रोने लगे, तो कहाँ हंस रहे हैं?
<laughs> मैं नहीं रो रहा, मैं तो हंस रहा हूँ।
सबूत नहीं होगा तो हंसेंगे और क्या करेंगे, रोएंगे। सबूत है आपके पास एक सिंगल संस्कृत का जिसका बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत से पहले का आपका हो, संस्कृत का एविडेंस बताइए मुझे। बुद्धिस्ट बुद्धिस्ट संस्कृत वो लिख रहा था, अब ब्राह्मण क्या कर रहा था?
बुक लाए आप आप एविडेंस लाए एक्सपोज हो एक्सपोज हो गए। बुक लाए आप
आप एक सब दिख रहा है कि कौन एक्सपोज हुआ है, सब दिख रहा है। बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत में लिख रहा है, अश्वघोषा का नाम आ गया, धम।
कैसा लगा पहली बार एक्सपोज
अच्छा, ब्राह्मण ने एक भी संस्कृत में लिखा है?
कैसा लगा पहली बार एक्सपोज होने
जरा मुझे बताएं कि ब्राह्मण ने दूसरी सदी से पहले कौन सी लिपि का प्रयोग करके संस्कृत लिखा था, यही बता दीजिए हमें, बता दीजिए।
ये संस्कृति बुद्धि हाइब्रिड संस्कृत की बुक लाए आप एक्सपोज हो गए आप अब फिर ऐसे ही रोते हैं क्या घर पे रोज?
सबूत मांग रहा हूँ, सबूत मैं। हाँ, सबूत मांग रहा हूँ मैं, सबूत। मेमियाने की बात यहाँ नहीं चलती है ना यहाँ पे। मैं पूछ रहा हूँ कि एक सिंगल सबूत मुझे दिखा दो कि बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत, ये आप लोगों का कागजी खेल है, केवल लिख देना कि हम 4000 साल पुराने हैं, 3500, तो मेमिया तो रहे हो ना फिर, मेमिया तो रहे हो।
अभी मैं यानी क्या
तो सब लोग दिख रहे हैं कि सबूत नहीं है, सबूत मांगते ही रोना शुरू कर दिए।
आवाज़ आप
सबूत मांगते ही जो आपकी रुलाई शुरू हो गई, इधर-उधर की बातें शुरू हो गई, अब कुछ देर में भागोगे भी यहाँ से।
हार गए आप।
मुझे यही लगता है कि अब कुछ देर में भागने भी वाले हो।
निकालें।
सबूत है कि नहीं है ये बताओ, सबूत है कि नहीं है संस्कृत पुराने है का? एक सिंगल सबूत बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत से पहले का बता दो मुझे। अभी बता रहे थे ना कि इससे पुराना है, इन्फ्लुएंस्ड हुआ है, जरा मुझे एक सिंगल सबूत दिखा दो संस्कृत का, एक सिंगल एविडेंस।
आपके पास क्या सबूत है कि ब्राह्मण बाहर से आया? चलिए।
मैं पूछ रहा हूं कि एक सिंगल सबूत दिखा दो मुझे कि बुद्धिस्ट हाइब्रिड संस्कृत से सब बताएंगे, मैं सब बताऊंगा, मैं मैं ए टू जेड बताऊंगा, लेकिन नहीं स, चल चल निकल निकल यहाँ से।
मैं क्या पूछ रहा हूँ आपके पास क्या है? कुछ नहीं बताएँगे, घंटा बताएँगे।
देखिए ये बंदा ये आ गया अपनी औकात पे। इससे संस्कृत का आके बता रहा था कि 3000 साल पहले संस्कृत है और सबूत मांग दिया मैंने तो क्वेश्चन पूछने लगा। मैं बोल भी रहा हूं कि मैं बताऊंगा, मेरा जो क्वेश्चन है उसको उत्तर दे, लेकिन ये भाग खड़ा हुआ। देखिए निकल के भाग खड़ा हुआ ये ये इनबॉक्स से भी भाग खड़ा हुआ ये। इनकी औकात आ जाती है, बस सबूत मांग दीजिए। इनका सबूत क्या है? वहां पे उसने लिख दिया है, वहां पे हमारे बापू ने लिख दिया है, वहां हमारे बापू ने विदेशी लिख दिया है, वहां हमारे बापू ने वो लिख दिया, बस लिख दिया है, ये इनका सबूत है। सबूत एविडेंस क्या है, प्राइमरी सोर्स क्या है, वो एविडेंस मांग दीजिए तो ये बंदा जो है उठ के भाग खड़े होंगे। इसी पे आए थे यहाँ पे रोना गाना चालू करने के लिए, ये है वो है, इनके बाबूजी विदेशी नहीं है, सारे इनके बाप लोग लिख लिख के बैठे हुए हैं कि हम विदेशी हैं, हम विदेशी हैं।